अपॉस्टल अंकुर योसफ नरूला जी को किसी परिचे की आवशक्ता नहीं है जिस प्रकार उन्होंने परमेश्वर में चलते हुए मसी के कामों को किया है उस विश्वास योगता को देखकर परमेश्वर ने उन्हें इतना उंचा और सामर्थी किया है जिसके चलते तीन ल अंकुर नरूला मनिस्टिस की 125 से भी ज़्यादा चर्चिस स्थापित हो चुकी है और ये गिंती लगातार बढ़ती जा रही है झाल झाल जलंदर में जो हेड चर्च बन रही है निर्मान के तोर पर देखा जाए तो वो एशिया की सबसे बड़ी चर्च है प्रेरित जी ने अपना जीवन पून रूप से मानवता के कल्यान और परमेशुर के कामों के लिए समर्बित किया हुआ है करोना काल में जहां सब लोग बचा रहे थे वहीं अपॉसल अंकर योसफ नुरूला जी ने सेवकाई की और से पंजाब में राशन वितनंग करवाया और घर घर तक राशन पुंचाया प्रवासी मजदूरों के लिए भी राशन का प्रबंद किया और उनके लिए लंगर लगवाई पॉलिस परशासन और सरकार की हर संभव मदद की हॉस्पिटल्स के लिए ऑक्सिजन कंसिट्रेटर्स, सैनिटाइजर्स, पीपी किट और अन्य आवशक समगरी का परबंद कराया क्योंकि जो कुछ बाइबल ने बताया है वो प्रमेश्वर के दास ने पूरी निष्ठा के साथ उनकारियों को किया है और मसी के लिए अपना जीवन समर्बित किया है उनके मानम कल्यान के कारेयों और समाजिक उत्थान को देखते हुए विभिन देशों की गर्मंट्स ने उन्हें बुला कर सम्मानित किया है अमेरिका, कनेडा, अस्ट्रेलिया और कई अन्हे देशों ने उन्हें विशेश दोर पर सम्मानित किया है प्रमेश्वर लगातार इनका विस्तार करता जा रहा है जो चर्चिस अंकुनुला मिस्टिस की विभिन जिलों, राज्यों या देशों में स्थापित हुई है वो अपने शेत्र की सबसे बड़ी चर्चिस है चाहे वो गुर्दासपर हो, अम्रिस सर हो, पटाला हो, अजनाला हो, लुध्याना, पट्याला, होश्यारपुर, फिरोजपुर, हर्याना, दिल्ली, बिहार, मुंबई, कॉलकाता, चर्चिसगड, माचल परदेश, उत्तर परदेश और विदेशों में कनाड़ा, यूके, उस्ट्रेलिया, अमेरिका, डुबई, येरोप के विभिन देश और अन्य देश में हो, सच मुझ परमेश्वर ने अपना सच्चा दास खड़ा किया है, परमेश्वर के राज्य को बढ़ाने के लिए और अपने लोगों को छुडाने के लिए, अंकरुलमनिस्ट्री की तरफ से जो विभिन शहरों, राज्यों और देशों में मसीही समेलन या मसीही सतसंग कराई जाते हैं, उनमें लाखों लोग हिसा लेते हैं। खाली में अंकरुलमनिस्ट्री के अम्रिसर, अरजनाला और गुर्दासपुर में हुए मसीही सतसंगों में दस लाख से भी जादा लोगों ने फिसा लिया। सचमुच लोग परमेश्वर के दास के वच्चनों को सुनने के लिए दूर दूर से आते हैं। और बड़ी कंभीरता से सुनते हैं। क्योंकि जब परमेश्वर के दास बोलते हैं तो परमेश्वर की सामर्थ उनमें जलगती है। और जैसे जैसे परमेश्वर के दास अपॉसल अंकर युसफ नुरूला जी प्रात्रा के दौरान बोलते हैं। वैसे वैसे ही लोगों के जीवन में कारे होते हैं और परमेश्वर अपने लोगों को बड़ा छुटकारा देता है आपके फाइनेंस में परवेश कर जाएं आपके विजनस में परवेश कर जाएं आज जीवन आपकी फैमिलीज आपकी रिलेशन्शिप में परवेश कर जाए जहां मौत है वहां जीवन हो जाए ये शुमसी के सामर्थी नाम में आमेनू चाहिए परकत तुम्हारी है चर्च